इस वक्त पे tarak sinha जी हैं हमारे साथ, जिनका कंट्रीब्यूशन अगर मैं ये कहूँ कि भारतीय क्रिकेट या भारतीय खिलाड़ियों को लेकर बहुत उम्दा रहा है। और मेरा उनसे पहला सवाल भी इसी को लेकर है कि सर, खुशी तो निश्चित तौर पर होगी इस बात की कि गुरु द्रोणाचार्य अवॉर्ड मिल रहा है, कोचिंग की दुनिया का जो सर्वश्रेष्ठ अवार्ड है वो मिल रहा है, लेकिन देर आए दुरुस्त आए आप कहेंगे या खुश हैं आप?
ठीक है, जब जब समय आया तो मिला और काफ़ी खुशी का तो मौका है ये, क्योंकि एक आपको रिकॉग्निशन मिली जिसके लिए मैं इतनी मेहनत करता था, जो मेरे को रिकॉग्नाइज़ किया जाए, तो बड़ा अच्छा काम हुआ।
जी। जी। अच्छा, एक चीज़ अगर मैं आपसे जानना चाहूँ कि शुरुआत से लेकर आज tarak sinha जी का नाम आज से नहीं चल रहा है भारतीय क्रिकेट खिलाड़ियों को लेकर, या tarak sinha जी का नाम भारतीय क्रिकेट को लेकर आज से नहीं चल रहा है, क्या आपको लगता है कि जो शुरुआती वो जो पल थे, अगर ऐसे समय में किसी को गुरु द्रोणाचार्य अवॉर्ड से सम्मानित किया जाए तो फिर एक पूरा का पूरा एक बूस्टअप हो जाता है, मोटिवेशन मिल जाता है, आदमी और लिफ्ट अप होकर काम करता है। ऐसा नहीं है कि इसके बिना मोटिवेशन नहीं होता है, लेकिन ये एक मोटिवेट करता है किसी भी कोच को।
देखिए, कभी भी मैं अवार्ड के पीछे नहीं भागा और एक ऐसा टाइम था जब इंडिया की टीम में 4 खिलाड़ी मेरे गए हुए थे टीम के अंदर, इंग्लैंड टूर के अंदर, तब भी मैंने नहीं सोचा जो मुझे कोई अवार्ड की ज़रूरत है।
जी।
मैं तो एक काम करे जा रहा था, पर जैसे जैसे टाइम बीतता गया लगने लगा जो अब आगे वाले लोगों के साथ में अगर मैंने टक्कर लेनी है, अगर कुछ अच्छा करना है तो मुझे कुछ ना कुछ मिलना ज़रूर चाहिए। तो इसीलिए इस साल मैंने कोशिश करी जो मेरे कंट्रीब्यूशन को लोग रिकॉग्नाइज़ करें, तो मुझे बड़ी खुशी है। मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ मिनिस्ट्री का, जिन्होंने मेरे सर्विसेज को रिकॉग्नाइज़ किया और मुझे इस लायक समझा जो मैं ये अवार्ड मुझे दिया गया।
हाँ, ये आपने दिलचस्प बात कही कि टीम इंग्लैंड जा रखी थी और 4 खिलाड़ी आपकी कोचिंग के अंडर से निकल कर गए थे। और दिलचस्प बात यह है कि tarak sinha जी के जो खिलाड़ी हैं, जो वहाँ सोनेट क्रिकेट क्लब सर, जो वहाँ से निकल कर जाते हैं, वो नाम लेते हैं उनका हर बात पर। और मैं अभी हालिया समय में ऋषभ पंत की बात करूँ या उनसे पहले आशीष नेहरा की बात करूँ या शिखर धवन की बात करूँ, सर ये जो खिलाड़ी आपने निकाले हैं जिनका लोहा आज दुनिया मान रही है, जिनका कॉन्ट्रीब्यूशन Indian Cricket में बहुत ज़बरदस्त है, ऋषभ पंत ने तो अभी अभी शुरू किया है, लेकिन ये आपको एक अच्छा कंट्रीब्यूशन लगता है कि वो जो आपके निकाले हुए खिलाड़ी हैं जो इंडिया खेले फिर उसके बाद, वो आपका नाम लेते हैं, बिल्कुल गर्व से आपका नाम लेते हैं।
ऐसा है जो मैं उनके लिए बहुत कुछ करता हूँ और मैं कभी किसी नाम के लिए नहीं करता।
जी।
मैंने काम किया उनके लिए, उनको वो अपनी जितने भी सक्सेस का श्रेय मुझे देते हैं, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। जो मैं बड़ा फॉर्चुनेट हूँ जो मुझे ऐसे बच्चे मिले हैं जो हमेशा ही मुझे याद रखते हैं।
अच्छा, अगर मैं हालिया समय की बात करूँ, ऋषभ पंत को लेकर आपका क्या ऑब्जर्वेशन रहा है? इंग्लैंड टूर उनका ठीक है, नई शुरुआत थी, विकेट कीपिंग को लेकर कई लोगों ने कुछ कहा, लेकिन आपको लगा कि अभी मौका मिलता रहेगा आने वाले समय में इस तरह की गेंदबाजी या इस तरह का कंडीशंस में विकेट कीपिंग करते रहेंगे तो निखर कर आएंगे। कोई भी कीपर बहुत ज़्यादा बेहतरीन नहीं था। हम महेंद्र सिंह धोनी के हमने शुरुआती समय को देखा है बहुत अच्छे तरीके से।
ऐसा है जो उनकी उम्र उनके साथ है, उनकी उम्र 20 साल है और 20 साल के अंदर वो इंग्लैंड का सबसे टफेस्ट टूर किया उन्होंने। इतने टफेस्ट टूर में उन्होंने अच्छी विकेट कीपिंग करी, एक सेंचुरी बनाई इतनी जल्दी अपने लाइफ के तीसरे टेस्ट मैच के अंदर उन्होंने 100 रन बना लिए। और मैं बड़ा ऑप्टिमिस्टिक हूँ और नियर फ्यूचर में मुझे लगता है जो यही इंडियन टीम के विकेट कीपर रहेंगे।
एक आखिरी सवाल आपसे ये कि कल के दिन को लेकर आप काफ़ी एक्साइटेड हैं, कुछ तैयारियां आपने निश्चित तौर पर की होंगी, इन लोगों से आप मिलते रहते होंगे, कोई आपके लिए ऐसा नहीं है कि एक मिलना पहली बार होगा या ऐसा होगा, लेकिन निश्चित तौर पर राष्ट्रपति महामहिम वहाँ पर रहेंगे, तो ये एक निश्चित तौर पर एक बड़ा मौका आपके लिए, आपके अब तक के पूरे करियर का।
हाँ, ये एक हिस्टोरिक दिन होगा जब मुझे इतने लोगों के बीच में एक अवार्ड दिया जाएगा, तो बड़ा अच्छा दिन है, खुशी का मौका है और मेरे वो उन छात्रों की मेहनत का नतीजा मुझे मिल रहा है। ज़रूर उन्होंने मेहनत करके इतना नाम कमाया है, मेरे को एक रास्ता दिखाया, मेरे लिए उन्होंने इतना किया, मुझे बड़ी खुशी है।
जाते जाते आप कुछ अगर कहना चाहें स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री को या इसके साथ साथ तमाम वो लोग जो आपके इस करियर में अब तक आपके साथ रहे हैं, उन लोगों के नाम अगर आप एक संदेश देना चाहें।
मैं अपने उन सभी साथियों का धन्यवाद देना चाहता हूँ, मैं उन लोगों का धन्यवाद देना चाहता हूँ जिन लोगों ने टाइम टू टाइम मेरी हेल्प करी, मुझे यहाँ तक पहुँचने में हेल्प करी, मुझे यहाँ तक बनाया, मेरे को एक कोच बनाया, और उन सभी का और ख़ासकर मिनिस्ट्री का मैं बहुत ज़्यादा धन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि उन्होंने मेरी सर्विसेज को रिकॉग्नाइज़ किया, मेरे जो मैंने इतनी मेहनत करी, जो मैंने काम किया उसको माना।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो आप tarak sinha साहब थे, जिनके बिल्कुल एक दर्जन नाम आप देखें तो भारतीय क्रिकेट का हिस्सा रहे हैं। इसके अलावा भी उनका जो कंट्रीब्यूशन है भारतीय क्रिकेट को लेकर, और सिर्फ भारतीय क्रिकेट ही नहीं बल्कि जो दिल्ली के अराउंड जो क्रिकेट है, जो दिल्ली के अराउंड जो क्रिकेट सर्कल है, इसमें वो बहुत बड़ा नाम है और इसी वजह से जो है उन्हें इतना बड़ा सम्मान दिया जा रहा है, द्रोणाचार्य अवॉर्ड, जो कि कोचिंग की दुनिया का सबसे बड़ा अवार्ड है। नई दिल्ली से रोहित जुगलान, इंडिया न्यूज़ के लिए।